Hello guys, what's up? I hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I will complete the remaining part of the yesterday's topic that was uh, क्या पढ़ रहे थे हम? हम पढ़ रहे थे, हम्म, भूल गया मैं, हम पढ़ रहे थे economic growth and economic development, right. तो इसमें मैं, मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दिया था, इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है और इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होता है। क्या अगर एक कंट्री है वो इकोनॉमिकली ग्रो है, मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ है, क्या वो इकोनॉमिक डेवलप हो सकता है? ठीक है, मैंने बहुत सारे कंडीशंस बोला है। ठीक है, मैंने ये भी बोला था आपको कि इकोनॉमिक ग्रोथ अगर एक कंट्री में है, ये नेसेसरी नहीं है कि वहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, वहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो सकता है। इकोनॉमिक ग्रोथ अगर एक कंट्री में इकोनॉमिक ग्रोथ है, ये ज़रूरी नहीं कि वहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सकता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट लो हो सकता है, ये भी हो सकता है। ये मैंने सभी कंडीशंस आपको बता दी थी, ठीक है। और उसके बाद मैंने बोला था इकोनॉमिक ग्रोथ जो होता है वो क्या होता है, वो होता है क्वांटिटेटिव कॉन्सेप्ट। जनरली आपको याद रखना ये क्वांटिटेटिव होता है और इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो होता है ये क्वालिटेटिव होता है। बस इन दो कीवर्ड्स को आप डिफरेंशिएट करो। क्वेश्चन अगर आएगा एग्जाम में कि economic growth is a quantitative concept, आपको इस, उसको टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा economic development is a qualitative concept, आपको क्वालिटेटिव पे टिक करना है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। फिर मैंने आपको बताया था कि ग्रॉस हैप्पीनेस की बात की थी मैंने मैंने यहाँ पर बोला था आपको कि human development, sorry human development index, जो कीवर्ड्स हैं Human Development Index की मैंने बात की थी। ये Human Development Index जो है इस टर्म को किसने कॉइन किया था? ठीक है, Human Development Index किसने कॉइन किया था? प्रोफेसर अमर्त्य सेन और महबूबुल हक ने दिया था, ये भी आपको याद रखना है। दूसरा मैंने ये बोला था कि भूटान ने कौन सा कॉन्सेप्ट दिया था, आपको बोलना है G N H, gross national happiness, ये कॉन्सेप्ट दिया था किसने? ये भूटान से आया है। भूटान के किस किंग ने दिया है ये भी आपको याद रखना था, फोर्थ किंग, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था जगमी वांगचुक इन 1970s, ये आपको याद रखना है। कितने पिलर्स की बात की गई थी? चार पिलर्स, और इसमें कितने पैरामीटर्स आ रहे थे? नाइन पैरामीटर्स। जो ये मैंने आपको मोटा मोटा बोला है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। आज जो हम उससे आगे पढ़ेंगे, हम देखेंगे कि ह्यूमन डेवलपमेंट तो अगर हो रहा है तो that means हमें एजुकेशन को देखना पड़ेगा, हमें हेल्थ सेक्टर को देखना पड़ेगा, हमें स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को देखना पड़ेगा। इनको थोड़ा सा हमें जानना होगा कि एजुकेशन में क्या चल रहा है इंडिया में, Human Development में क्या, <coughs> सॉरी हेल्थ सेक्टर में क्या देखने को, कौन कौन सी स्कीम्स गवर्नमेंट ने लाई है और कौन कौन से इंडेक्सेस है हमारे पास जिससे हम क्या करते हैं, इनको H D I human development index को मेजर करते हैं, कौन कौन से पैरामीटर्स हैं जिससे हम ये मेजर करते हैं। ग्रॉस हैप्पीनेस की बात करेंगे, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स की बात करेंगे, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे। जैसे मैंने बोला कि primary sector, secondary sector, tertiary sector. Primary sector में हम जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं, कौन सा मेथड हम तीनों में से यूज़ करते हैं, जो हमने बोला था ना इनकम मेथड होता है, एक्सपेंडिचर मेथड होता है, वैल्यू एडेड मेथड मतलब प्रोडक्शन मेथड। उन तीन मेथड्स में से किस मेथड का यूज़ करके हम जीडीपी निकालते हैं, प्राइमरी सेक्टर की बात करेंगे हम, अगर हम सेकेंडरी या टर्शियरी सेक्टर की हम बात करेंगे। चौथी चौथी बात हम जानेंगे कि इंडिया जो है वो किस सेक्टर में जीडीपी कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा होता है, क्या वो प्राइमरी सेक्टर में, सेकेंडरी सेक्टर है, टर्शियरी सेक्टर, ये हम जानेंगे। ये हम जानेंगे कि क्यों प्राइमरी सेक्टर से शिफ्ट हो गया किस में, टर्शियरी सेक्टर मतलब सर्विस सेक्टर में, क्यों बीच में इसको ये किया गया <coughs> छोड़ दिया गया किसको, <coughs> मतलब सेकेंडरी सेक्टर को बाईपास करके शिफ्ट होने लगा, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर चेंज होने लगा फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक, from primary to tertiary sector, service sector. ये भी हम जानेंगे इसमें क्या रीजन थे, ये सब कुछ हम इसमें जानेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कल मैंने बताया था आपको कि ग्रोथ के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में, वहाँ पर यही यही यहाँ पर भी लिखा है। जनरली हम ब्रॉड सेंस में हमें इंक्लूसिव ग्रोथ की हम यहाँ पर बात करेंगे। तो मैंने बोला था आपको कल कि ग्रोथ जो होता है ये होता है क्या होता है, क्वांटिटेटिव कॉन्सेप्ट होता है। यहाँ पर हम जीडीपी की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम major <clears throat> increase in flow variables की बात करेंगे। यहाँ पर ये मैंने सब कुछ आपको बोला था, ठीक है। इसमें जनरली हम किसकी बात करेंगे, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, कमर्शियलाइजेशन, ये सब कुछ मैंने आपको कल बोला था। अब यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि सर फ्लो वेरिएबल्स आपने कल बोला था, उसका मतलब क्या है। फ्लो वेरिएबल्स जो होते हैं जैसे जीडीपी, इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स की हम बात करते हैं, किसमें, ग्रोथ में। और स्टॉक वेरिएबल्स का मतलब जो हम वेल्थ या कैपिटल स्टॉक की बात करें, इतना आपको ये कीवर्ड्स याद रखना है। डेवलपमेंट मैंने बोला था आपको कि ये एक क्वालिटेटिव कॉन्सेप्ट होता है, इसमें हम इक्विटेबल ग्रोथ की बात कर रहे हैं, मतलब इनइक्वल इनइक्वालिटी नहीं रहनी चाहिए। मैंने कल बोला था आपको इनइक्वालिटी नहीं रहनी चाहिए। यहाँ पर इक्विटेबल ग्रोथ की हम बात करते हैं। पुअर्टी एलिवेशन, जो लोग <coughs> पुअर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स की यहाँ पर हम बात करेंगे, मतलब लोग जो होते हैं वो पुअर्टी से उनको बाहर निकालना है, पुअर्टी एलिवेशन जिसको बोलते हैं। मतलब वो कैसे पॉसिबल है, जब हम उनको अच्छे स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ प्रोवाइड करेंगे, अच्छा हेल्थ प्रोवाइड करेंगे, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी पर सस्टेनेबल ग्रोथ की बात करेंगे, कैपेसिटी इन्हांसमेंट। अब क्वेश्चन है सर ये कैपेसिटी इन्हांसमेंट का मतलब क्या होता है। कैपेसिटी इन्हांसमेंट का मतलब होता है, capacity enhancement means person increase means person increase their own ability to achieve their objective effectively and efficiently। ये एक क्या इसमें क्या होता है, एक पर्सन जो होता है वो अपनी एबिलिटी को इंक्रीज करता है अपने ऑब्जेक्टिव्स को क्या करने के लिए, अचीव करने के लिए, इफेक्टिवली अचीव करने के लिए। ये सब कुछ मैंने आपको कल बोला था, इसमें इतना ज़्यादा ये नहीं है जो मैंने कल ही इसका बैकग्राउंड बताया था। लेकिन एक्चुअली जब हम आज चलना है, जो हमारा टॉपिक जो है that is methods of development. ठीक है, हम तो बोल रहे हैं कि डेवलपमेंट क्वालिटेटिव कॉन्सेप्ट है, ग्रोथ क्वांटिटेटिव कॉन्सेप्ट है, लेकिन आप बताओ कि डेवलपमेंट करोगे कैसे आप? क्वेश्चन आता है ना, अगर आपको बोला जाएगा एग्जाम में कि methods of development, which of the following is the method of development, कौन कौन सी डेवलपमेंट आप करोगे जिसकी वजह से हम बोलते हैं कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट है।
जिसकी वजह से इकोनॉमिक मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ तो है तो फिर डेवलपमेंट करनी है। तो हम देखेंगे यहाँ पर सबसे पहली बात फिजिकल डेवलपमेंट। फिजिकल डेवलपमेंट में हम बात करते हैं development of infrastructure, number first point. Number second हम बात करेंगे development of civic amenities. Number third जो हम बात करेंगे फाइनेंशियल इंक्लूजन। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेथड्स ऑफ डेवलपमेंट से क्वेश्चन आपको एमसीक्यू पूछ सकते हैं कि किस किस तरीके से हम डेवलपमेंट करते हैं। वहाँ पर बोला जाए क्या हमें इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना पड़ता है, क्या हमें सिविक एमिनिटीज़ को मतलब एक <clears throat> इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने के लिए क्या हमें सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है, क्या हमें सिविक सिविक एमिनिटीज़ की ज़रूरत होती है, क्या फाइनेंशियल इंक्लूजन पे आपको तीनों को टिक करना है। क्योंकि मैंने कल भी बोला था आपको ग्रोथ की कोई पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है या डेवलपमेंट की एक पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं है। हम हर पर्सपेक्टिव के हिसाब से हम देखते हैं कि डेवलप होना चाहिए। अगर हमारा हेल्थ सेक्टर ठीक है तो मान लिया हेल्थ सेक्टर ठीक है, लेकिन एजुकेशन में जो है डाउन है इंडिया या कोई भी कंट्री, तो हम बोलेंगे ये कंट्री डेवलप्ड कंट्री नहीं है, ठीक है। या यहाँ पर जो है मिलिट्री पावर ठीक है, लेकिन यहाँ की इकोनॉमी उतनी नहीं है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, तो मिलिट्री पावर तो है लेकिन पैसा उतना नहीं है, जीडीपी नहीं है, इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं है, तो हम बोलेंगे ये डेवलप्ड कंट्री नहीं है। जैसे हम बोलेंगे यहाँ पर हेल्थ हेल्थ फैसिलिटीज़ ठीक है, चलो एजुकेशन भी ठीक है, लेकिन स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ठीक नहीं है, तो हम ये बोलेंगे ये डेवलप्ड कंट्री नहीं है। कुछ बात समझ में आ रही है? हम बोलेंगे कि एक सिटी हमने ली है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी है, इसमें जो है ट्रांसपोर्टेशन भी है अच्छे तरीके से, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी भी है, लेकिन हमारे पास यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम नहीं है। रोड्स ठीक ट्रांसपोर्टेशन तो है लेकिन रोड्स अवेलेबल हमारे पास नहीं है, अच्छे रोड्स अवेलेबल हमारे पास नहीं है, तो हम बोलेंगे ये डेवलप्ड कंट्री नहीं है। कुछ बात समझ में आ रही है? तो हमें हर एक पर्सपेक्ट को देखना पड़ता है। I guess आपको ये थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ आया होगा कि एक कंट्री को डेवलप होने के लिए क्या क्या क्राइटेरियाज होने चाहिए हर, क्योंकि रैंक फिर मिलती है जब उस रैंक के बेस पे हर एक, जैसे आप देते हो आठ कंपोनेंट्स है आपके पास, है ना, एग्जाम के लिए जो आप एग्जाम दे रहे हो इसके लिए आठ कंपोनेंट्स है। देखो ए कंपोनेंट है, बी कंपोनेंट है, सी है, डी है। एक को आपको दस मार्क्स है, दूसरे को आपको थर्टी मार्क्स है, तीसरे को आपको टेन मार्क्स है, चौथे को आपको थर्टी मार्क्स है, इसी तरीके से ये टोटल हो जाता है वन ट्वेंटी। तो फिर हम क्या देखते हैं, फिर आपको ओवरऑल ओवरऑल कितना होना चाहिए, सपोज ओवरऑल आपको होना चाहिए हंड्रेड मार्क्स आउट ऑफ ट्वेंटी आप सिलेक्ट हो जाओगे। तो आ रही बात समझ। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर इस यहाँ पर भी आपको मार्क्स लेना है, इस कंपोनेंट में भी, इस कंपोनेंट, इस कंपोनेंट, तभी आपका ओवरऑल जो है हंड्रेड बन जाएगा। तब हम बोलेंगे आप क्वालिफाई करते हो, तब आप बोलेंगे हम आप एग्जाम को क्वालिफाई करते हो। कुछ बात समझ में आ रही? इसी तरीके से डेवलपमेंट में भी देखना पड़ता है। इकोनॉमिक एक कंट्री जो होता है डेवलप्ड कंट्री नहीं है, उसको हेल्थ सेक्टर को भी देखना पड़ता है, उसमें एजुकेशन को भी देखना पड़ता है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को भी देखना पड़ता है, इंफ्रास्ट्रक्चर को भी देखना पड़ता है। जैसे पिछले साल कोरोना वायरस हुआ, कोरोना वायरस पेशेंट्स इतने बढ़ गए इंडिया में, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर था ही नहीं, हेल्थ सेक्टर पर उतना काम नहीं हो गया था, ठीक है। इवन के डॉक्टर्स बहुत सारे थे, लेकिन वो डॉक्टर्स क्या करते जब पेशेंट्स को जगह ही नहीं थी रहने के लिए, तो फिर क्या हुआ, फिर बोला गया कि घर पे क्वारंटीन करो। ये भी था यहाँ पर, इसका मतलब यहाँ पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर उस तरीके से नहीं था। हम ये बोलेंगे इंडिया जो है डेवलप्ड कंट्री नहीं है, ठीक है, ये अभी डेवलपिंग कंट्री है। कुछ बात समझ में आ रही है?
हम ये बोलेंगे कि <clears throat> हम एजुकेशन की बात करेंगे, हम बोलेंगे यहाँ पर जो है हर साल जो होता है, मतलब यहाँ पर एजुकेशन हम बोलेंगे कि 68% जो है एजुकेशन है, या बोलेंगे 75% लिटरेसी रेट है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि नहीं 75% तो है लिटरेसी रेट, लेकिन यहाँ पर हम ड्रॉप आउट रेट देखते हैं sixty sixty percent drop out rate, sixty percent population जो तो वो ड्रॉप आउट, ट्वेल्थ के बाद पढ़ाई नहीं करते या सिक्स्थ के बाद पढ़ाई नहीं करते या टेंथ के बाद पढ़ाई नहीं करते। तो यहाँ पर जब हम देखते हैं ड्रॉप आउट रेट को क्राइटेरिया रखा गया कि ड्रॉप आउट रेट 40% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इवन कि 70% लिटरेसी रेट होने के बावजूद स्टिल यहाँ पर ड्रॉप आउट रेट 60% है, लेकिन क्राइटेरिया कितना रखा गया 40% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन इंडिया को 60 परसेंट सिक्सटी परसेंट में, तो that means यहाँ पर हम बोलेंगे इंडिया डेवलप्ड नहीं है। बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं जिनको कंसिडर में किया जाता और यही हम इसमें जानेंगे। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। तो फिजिकल डेवलपमेंट में आपको याद रखना है डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की बात की जा रही है, पावर, ट्रांसपोर्ट, टेलीकम्युनिकेशन। आ रही बात टेलीकॉम की बात करिए, यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्पल थे लेकिन ये तीन एग्जाम्पल्स मैंने लिया। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे, यहाँ पर पावर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होना चाहिए और टेलीकम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जा रही है। यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट। नंबर सेकंड पॉइंट हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ सिविक एम्यूनिटीज। यहाँ इसका मतलब क्या होता है, ड्रिंकिंग वाटर की यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ड्रिंकिंग वाटर होना चाहिए, साफ वाटर होना चाहिए। सैनिटेशन की बात करें, जैसे स्वच्छ भारत अभियान की बात करें, इसलिए क्यों स्कीम्स लाई जाती है, क्योंकि इंडिया को क्या करना है, डेवलप होने के लिए उसके लिए उसको क्राइटेरिया को फॉलो करना पड़ता है। जैसे सैनिटेशन यहाँ पर है, तो अब यहाँ पर इंडिया जो हो गया क्लीन इंडिया मिशन वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आ रही बात समझ। पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन मैंने अभी बोला, यहाँ पर तो रोड सपोज यहाँ पर तो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन लेकिन रोड फैसिलिटी नहीं है, तो उसका मतलब है कि कंट्री डेवलप्ड नहीं है। तो इसका मतलब अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड करते हैं लेकिन रोड्स भी हमें देखना पड़ता है। I hope यहाँ तक ही आपको समझ आना चाहिए। फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करें, for example banking inclusion, Jan Dhan account आपको पता होगा, जीरो बैलेंस पे आप अकाउंट खोल सकते हो, कोई भी इस अकाउंट को खोल सकता है। अरे बात समझ, विदाउट एनी सेविंग्स, उसमें कोई सेविंग रखने की जरूरत नहीं है, जन धन अकाउंट उसको बोलते हैं। ये भी क्या है, ये भी फाइनेंशियल इंक्लूजन में आता है। कल क्या होता है कि गवर्नमेंट क्या होता है, पैसे ट्रांसफर करता है कि इसमें थर्ड पर्सन नहीं आ जाएगा, किसी और पार्टी को दिया जाएगा, फिर वो पैसे आगे ट्रांसफर करेंगे, फिर वो बीच में पैसे ले लेते हैं। अगर किसी को फॉर एग्जाम्पल पुअर पॉपुलेशन को गवर्नमेंट जो है कुछ मंथली प्रोवाइड कर रहा है कि थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर है पर पर्सन को, ठीक है, थ्री थाउजेंड रुपीज़ एक फैमिली को प्रोवाइड कर रहा है मंथली, लेकिन अगर उसका डायरेक्टली अकाउंट है जो हेड ऑफ the family है तो डायरेक्टली उसके अकाउंट में चला जाएगा वो। इसी तरीके से इसको बोला जाए फाइनेंशियल इंक्लूजन, हर एक के पास बैंक अकाउंट होना चाहिए। इंश्योरेंस फैसिलिटी, जैसे फॉर एग्जांपल इंश्योरेंस फैसिलिटी, किसी की डेथ होती है, एक्सीडेंटल डेथ होता है, इंश्योरेंस फैसिलिटी होनी चाहिए, या कोई बीमार हो जाता है तो इंश्योरेंस फैसिलिटी होनी चाहिए। सो that जैसे अभी गवर्नमेंट क्या दे रहा है, फाइव लाख रुपीज़ दे रहा है हर एक पर्सन के नाम पे कि अगर वो बीमार होता है, ठीक है, उसको कोई सीरियस प्रॉब्लम होती है, वो उन फाइव लाख रुपीज़ को खर्च करके अपना इलाज करा सकता है। कुछ बात समझ में आ रही है। तीसरा जो होता है क्रेडिट फैसिलिटी, लोन फैसिलिटी मिलनी चाहिए सो that लोग जो है वो डेवलप हो जाए। अगर वो अप्लाई कर रहे हैं लोन के लिए तो उनको वो लोन मिलना चाहिए। उसके लिए भी बहुत सारे जो पहले आप ये बोल सकते हो बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता था आम लोगों को, अब वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए, उसमें भी लोगों को राहत मिलनी चाहिए। तो इस तरीके से डेवलपमेंट हम देख सकते हैं। अब यहाँ देखो, थोड़ा सा मैं पढ़ता हूँ इसको, आपको ये पूरा समझ आ जाएगा। Physical development refers to establishment of physical structures to ensure empowerment for the poor. Development of infrastructure at uh, are various methods of structural development to assure that poor are made more capable and they are better equipped to participate in the economic activities. Physical development में जो मैंने आप ऊपर आपको बोला, इसमें हमने किसकी बात की, फिजिकल स्ट्रक्चर्स की बात की। किस लिए ऐसा क्यों किया जाता है, सो that जो पुअर पॉपुलेशन है, ठीक है, वो क्या करे, ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करे, वो ज़्यादा से ज़्यादा वो ज़्यादा से ज़्यादा कैपेबल बन जाए, ज़्यादा से ज़्यादा वो पार्टिसिपेट करे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में। यहाँ पर जनरली यही बात रहती है, क्योंकि जो ऑलरेडी मैंने बोला हाई क्लास एलीट क्लास जो है वो तो ऑलरेडी डेवलप है, वो तो ऑलरेडी ठीक ठाक उनका हेल्थ, फॉर एग्जाम्पल आप देखो कोई आईएएस ऑफिसर देखो, उसका लाइफ स्टाइल जो होता है वो उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑटोमेटिकली जो सर्विस में चला जाता है वो ऑटोमेटिकली चला जाता है, चेंज होता है उसका लाइफ स्टाइल, उसका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है, उसके रहने के लिए जगह होती है, उसको बैठने के लिए जगह होती है, मतलब हर एक चीज़ उसके पास होता है। तो यहाँ पर जनरली फोकस किस पे किया जाता है, जो पुअर पॉपुलेशन हो वो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, ऐसी कंडीशंस होनी चाहिए सो that वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में। जब एक पुअर पॉपुलेशन, मार्जिनल पॉपुलेशन जो है, जो गरीब लोग हैं, ठीक है, जो पुअर्टी में है, वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में। जब वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करेंगे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में, ज़्यादा से ज़्यादा वो क्या कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, तो अपनी ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं, वो बच्चों का एजुकेशन में लगा सकते हैं, वो खुद स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, वो साफ पानी पी सकते हैं, अगर वो बीमार हो जाए तो वो टाइम पे डॉक्टर के पास जाए, ठीक है। अगर बच उनका फैमिली में बच्चा होता है, ठीक है, बेबी होता है, तो उनके उसके पास खाना, जो जो प्रेग्नेंट लेडी होता है उसके पास खाना अच्छा होना चाहिए। जब खाना अच्छा होगा, जो बच्चा होगा वो डेवलप होगा अच्छे से, उसका माइंड फुली डेवलप होगा, उसमें डिसेबिलिटी नहीं रहेगा, उसमें स्टंटेड ग्रोथ नहीं रहेगा, मतलब शॉर्ट ग्रोथ नहीं रहेगा, बॉडी पार्ट जो होते हैं फुली डेवलप हो जाएंगे। जब माइंड भी अच्छे से ग्रो करेगा, माइंड अच्छे से ग्रो करने का मतलब उसका माइंड जो होता है वो, वो, वो जब स्कूल जाएगा वो अच्छे से पढ़ाई करेगा, ठीक है, उसमें डिसेबिलिटी भी ना रहे। जब वो अच्छा पढ़ाई करेगा तो मतलब ये होता है उसका अच्छी सी जॉब मिल जाएगा, अच्छी सी जॉब मिलने का मतलब उसका स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो होता है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। कुछ बात समझ में आ रही है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये किस तरीके से लिंक होता है, समझ आ रही है बात? तो ये चीज़ें देखना, जब वो हाई, जब वो अच्छी एजुकेशन हासिल करेगा, सपोज पीएचडी जैसे करेगा वो, ठीक है, उसके बाद क्या उसको जॉब लगेगा, अच्छी जॉब मिलेगी जहाँ पर वन लाख सैलरी ले, या बड़ी companies public sector public sector units में चला जाएगा, ठीक है, तो वहाँ पर उसको ठीक ठाक सैलरी मिल जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसका जो ये, उसके बाद वो इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेगा। इस तरीके से गवर्नमेंट सोचता है जब ये पॉलिसीज बनाते हैं। ये नहीं कि अभी बच्चा पैदा हो गया क्या फ़ायदा है गवर्नमेंट को अभी पैसा लगाना, नहीं, आगे देखना है ना, आगे देखना दस पंद्रह साल बीस साल इंडिया की कंडीशन क्या होगी। सपोज अगर अभी यहाँ पर आप समझो, यहाँ पर सपोज थाउजेंड टोटल पॉपुलेशन है इंडिया में, समझो आराम से मैं क्या बोल रहा हूँ, थाउजेंड पॉपुलेशन है इंडिया में, इसमें से सपोज समझो फोर हंड्रेड जो है ये ओल्ड जनरेशन है, ध्यान से समझो, या आप ले सकते हो 350 जो है ये चिल्ड्रन है। अरे बात समझ, अभी दो साल तीन साल चार साल पाँच साल चलो ले लो, या दस साल तक रखो, दस साल तक, ठीक है, दस साल तक बच्चे कितना हो गया, चार तीन आठ साढ़े आठ, बच्चा कितना, डेढ़ सौ जो है वो यंग जनरेशन है, डेढ़ सौ जो है यंग जनरेशन है। ध्यान से समझो ये यंग है, इसका मतलब अगर आप देखो ओल्ड जनरेशन मतलब आप रखो फिफ्टी से सेवेंटी की एज में, तो दैट मीन्स फिफ्टी सेवेंटी एज में अभी है, अभी two thousand twenty, two thousand twenty one में मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, ये फोर, फोर हंड्रेड जो है, फोर हंड्रेड तीन, दस साल पंद्रह साल के बाद क्या हो गया, ये फोर हंड्रेड तो मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। अभी देखो बर्डन कितना है, बर्डन इतना ज़्यादा है, जो यंग जनरेशन है वो वन हंड्रेड फिफ्टी है, इस वन हंड्रेड फिफ्टी पॉपुलेशन को कितने लोगों को खिलाना पड़ता है, मतलब फोर थ्री सेवन हंड्रेड और seven hundred fifty, seven hundred fifty लोगों को इसको खिलाना पड़ता है। यहाँ पर 250 लिखो, ये 250 जो है इसको कितने लोगों को खिलाना पड़ता है, 750 पॉपुलेशन को खिलाना पड़ता है। आप बोलोगे सर ये 250 750 को कैसे खिलाते हैं, क्योंकि यंग पॉपुलेशन है यही तो कमा कर लाएंगे, क्योंकि बच्चे तो जॉब में नहीं जाएंगे। ओल्ड जो है सपोज जो जिनको जो रिटायरमेंट मिला है या वो काम नहीं कर सकते हैं, तो दैट मीन्स बर्डन बहुत ज़्यादा है, कमाने वाले कम है लेकिन खाने वाले बहुत ज़्यादा है, तो सेविंग होना बहुत मुश्किल है, कंट्री जो है पुअर कंट्री हम बोल सकते हैं। समझ में आ रही बात। लेकिन यही गवर्नमेंट अब क्या करेगा, अभी गवर्नमेंट के पास क्या सोचना है, आगे का सोचना है कि आगे हम क्या करेंगे। आगे ये होगा कि ये फोर हंड्रेड पॉपुलेशन जो इनकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी, डेफिनेटली डेथ हो जाएगी पॉपुलेशन की। लेकिन ये जो है क्या बोलते हैं, यंग जनरेशन है, यंग ये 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 चिल्ड्रन जो होता है तीस साल के बाद ये यंग जनरेशन कहाँ पर चले जाएंगे, ये शादी करेंगे, इनके बच्चे हो जाएंगे और ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी जो होंगे ये यंग जनरेशन में आ जाएंगे। समझ में आ रही बात। तो दैट मीन्स आगे देखना होता है गवर्नमेंट को, जो ये 350 है, जो 350 पॉपुलेशन है, क्योंकि ये भी एक टाइम पे 10 साल बाद, 20 साल बाद, 30 साल बाद जो है यंग जनरेशन में चला जाएगा। लेकिन जब तक हम इनको अच्छा सा अच्छी सी कंडीशंस प्रोवाइड नहीं करेंगे, अच्छा एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करेंगे, प्राइमरी एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन जो भी होता है, हायर एजुकेशन अच्छा नहीं प्रोवाइड करेंगे, तब तक क्या हो जाएगा, इनको अच्छी जॉब नहीं मिलेगी। जब अच्छी जॉब नहीं मिलेगी तो ये जो होता है इस यंग जनरेशन जो है जब ये ओल्ड में चला जाएगा, ये इनको सर्वाइव, ये इनको अच्छे से नहीं खिला सकते हैं। एक तो ये हो गया, दूसरा जो इनकी अपनी शादी हो जाएगी तो उससे भी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, तो वो उनको भी खिलाना पड़ेगा। तो ये इसलिए इस तरीके से सोचना पड़ता है आगे दस साल, पंद्रह साल या बीस साल के बाद कंट्री की क्या हालत होगी, किस सिचुएशन में हो जाएगा। कुछ बात समझ में आ रही है, इस तरीके से सोचना पड़ता है। इसीलिए क्या होता है, जब भी प्रेग्नेंट लेडी होती है, क्यों उसको क्या दिया जाता है, खा मतलब गवर्नमेंट की तरफ से खाना होता है, पैसे भी होते हैं, ठीक है। या अगर आप एक जॉब, कोई लेडी कोई जॉब कर रही है लेकिन उसको क्या मिलती है, एक उसको ऑफ मिलता है, तीन महीने छः महीने का ऑफ मिलता है, प्रेगनेंसी से पहले तीन महीने, प्रेगनेंसी के बाद तीन महीने उसको रेस्ट मिलता है। क्यों वो बच्चों को अच्छे से केयर करे, अपने हेल्थ को भी केयर करें, बच्चों को भी केयर करें, ठीक है। सो दैट क्योंकि ये, ये इसका जो चिल्ड्रन होगा, ये चाइल्ड जो होगा, ये क्या होगा, ये बेबी जो होगा उसका पंद्रह साल, बीस साल बाद, तीस साल बाद ये इंडिया की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेगा। इस तरीके से आप लोगों को ये सोचना है, ठीक है। बाकी इसमें कुछ, इसमें तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। Physical development helps in improving efficiency of the deprived sections by providing better connectivity, better communication and high level of standard of living which allows them to develop alternative source income Part of the physical labour, ठीक है। इसमें फिजिकल डेवलपमेंट में क्या किया जाए, यही बोला जाता है फिर से कि जब हम फिजिकल डेवलपमेंट में इनको बेटर कम्युनिकेशन मिल जाएगा, हायर लेवल ऑफ स्टैंडर्ड्स उनको मिल जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। अब आप बोलोगे सर ये कम्युनिकेशन और इसका रिलेशन क्या है पुअर पॉपुलेशन के साथ। देखो यहाँ पर आप समझो, सपोज श्रीनगर में कोई पर्सन है, दूसरा दूसरे में जगह लेता हूँ, सोपोर में कोई पर्सन है, ध्यान से समझो। अब यहाँ पर सोपोर में जॉब अवेलेबल नहीं है, लेकिन श्रीनगर में जॉब अवेलेबल है, ठीक है। अब आपको जॉब करना है, लेकिन जॉब तभी पॉसिबल है जब आप आप यहाँ से सोपोर से श्रीनगर आ जाओगे। तो दैट में जब तक कनेक्टिव कनेक्टिविटी नहीं होगी, कितना भी जॉब श्रीनगर में अवेलेबल हो, लेकिन यहाँ पर लेबर फोर्स नहीं है, सोपोर में लेबर फोर्स अवेलेबल है, तो ये तभी काम कर सकते हैं, तभी ये क्या कर सकते हैं, लेबर वर्क कर सकते हैं जब जब तक उनके पास कनेक्टिविटी नहीं होगी। तो दैट मीन्स गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, ट्रांसपोर्टेशन या रोड्स को बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दैट मीन जब इसका मतलब ये यहाँ पर पहुँच सकते हैं, अगर ये वैसे आ जाएंगे, ठीक है, रोड खराब है, इनको तीन इनको तीन आवर्स लगते हैं सोपोर से श्रीनगर में आने में, फिर शाम को ये वापस घर जाते हैं, छः आवर्स तो लगते हैं इनको अप डाउन करने में। लेकिन यही अगर रोड कनेक्टिविटी अच्छी होगी, ट्रेन फैसिलिटी होगी, ट्रैफिक जाम में नहीं फंसेंगे, इनको क्या लगेगा, half an hour thirty minutes लगेगा सोपोर से आने में, और जब वापस जाएंगे थर्टी मिनट्स लगेगा यहाँ तक जाने में। इसका मतलब एक आवर में क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं, बाकी जो इनके पास टाइम होता है वो कहाँ पर काम करने में लगा लेंगे, उससे इस हिसाब से ये काम अपना करेंगे, ना कि छः आवर से अप डाउन करेंगे तो फिर कौन आएगा वहाँ से वहाँ तक। ये मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कनेक्टिविटी का रोल क्या है। कुछ बात समझ में आ रही है? इसकी वजह से क्या होता है, जो डिप्राइव्ड सेक्शन पुअर पॉपुलेशन जो है वो क्या हो जाएगा, ग्रो हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा। क्वेश्चन है सर यहाँ पर ये ह्यूमन डेवलपमेंट की हम बात करें, इसमें क्या देखना हमें, आपको बोलना है सर ह्यूमन डेवलपमेंट जब हम बात करेंगे हमें एजुकेशन देखना देखने को पड़ रहा है, हेल्थ की बात करेंगे और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की बात करेंगे। यही हम जानेंगे कि एजुकेशन में सबसे पहला थोड़ा सा बैकग्राउंड इंडियन एजुकेशन के बारे में थोड़ा सा, क्योंकि हम वर्ल्ड एजुकेशन तो की बात तो करेंगे नहीं, हमें इंडियन कंट्री की बात करनी है कि यहाँ पर एजुकेशन 1951 में देखेंगे 16% टोटल लिटरेसी रेट था इंडिया में। ये आपको डेटा याद नहीं रखना लेकिन पता होना चाहिए, आगे देखो लिंक कैसे करूंगा इन चीज़ों को। उसके बाद 7% जो है ये वुमेन लिटरेसी रेट था, ठीक है, टोटल लिटरेसी रेट था 16%, लेकिन वुमेन की लिटरेसी रेट जो थी वो टोटल 7%, मतलब 100 लोगों में से 100 वुमेन में से 7 वुमेन ऐसी थी जो कि जिनके पास जो जो कि लिटरेट थे। कुछ बात समझ में आ रही है? फिर 2011 में देखो कितना चेंज देखने को मिल रही है, 73% लिटरेसी रेट। डेफिनेटली आप देखो कितना 16% से लेकर 73% विद इन कितना, एक हो गया ये 49 ईयर्स, एक हो गया 150 ईयर्स और 60 ईयर्स में, 60 ईयर्स में आप देख सकते हो 70 16 से कितना चला गया 73, ठीक है, परसेंट तक लिटरेसी रेट बढ़ता गया। ड्रॉप आउट रेट देखो इंडिया में, ड्रॉप आउट रेट ध्यान से देखो 70% ड्रॉप आउट रेट, मतलब जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ते हैं या जो बच्चे टेंथ के बाद स्कूल ही नहीं जाते हैं या कोई ग्रेजुएशन करते हैं उसके बाद हायर एजुकेशन में चला ही नहीं जाता है, तो इसको क्योंकि ये नहीं होता है कि हमने ट्वेल्थ तक पढ़ा तो हम बोलेंगे एजुकेटेड है, नहीं, कुछ क्राइटेरियाज होते हैं कि कब कहाँ तक एजुकेशन कंप्लीट करनी पड़ती है, ठीक है। तो ड्रॉप आउट रेट जो होता है वो सेवेंटी परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है।
अब यही जो ड्रॉप आउट रेट, यही तो इलिटरेसी का मेजर फैक्टर है कि आगे यही इंडिया की लिटरेसी रेट पे इंपैक्ट करेगा, ठीक है। Education is one of the most important tool for inclusive growth, ठीक है, because, ठीक है, because better education results in better information and therefore better decision making capability. Definitely जब आपके पास एक एजु, एजु, अच्छी एजुकेशन होगी तो आप क्या करोगे, आप एक बेटर डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। तो आप एक अच्छा डिसीजन ले सकते हो जो आपके लिए ठीक रहेगा। कुछ बात समझ में आ रही है? बेटर डिसीजन मेकिंग में आपको एक बेटर एजुकेशन आपको बेटर डिसीजन मेकिंग में हेल्प करेगा। लेकिन अब अगर हम देखेंगे यहाँ पर आफ्टर मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, आपने पढ़ा होगा एसडीजी जिनको बोलते हैं sustainable development goals, 17 sustainable development goals at present, इसको टिक करो, ये याद रखो कितने गोल्स हैं। अब आपको यही चीज याद नहीं रखना है कौन क्या है, याद भी रख सकते हो कि फर्स्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, सेकंड कौन सा है, सेवनटीन तो कौन सा है, ट्वेल्थ कौन सा है, आपको पता होना चाहिए। बट अभी यहाँ पर याद हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, बट याद होना चाहिए आप लोगों को। सेवेंटी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, लेकिन इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स से पहले गवर्नमेंट का कुछ टारगेट था जिसको बोलते हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, उसके बाद आया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। इसको आपको याद रखना है। यह बोला जाता है यहाँ पर after millennium development goals were established, government has taken various steps to promote education like Sarva Shiksha Abhiyan, ठीक है, एसएसए जिसको आप बोलते हैं ना, एसएसए, एसएसए स्कूल्स भी है। तो मिलियन डेवलपमेंट गोल्स के बाद गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्टेप्स लिए। किस लिए स्टेप्स लिए? कि एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन को प्रमोट करे। आप देखोगे हर जगह पर एसएसए स्कूल देखने को मिलेगा आपको। जो मतलब एक स्कीम ली है गवर्नमेंट ने, प्रमोट किया है SSA Sarva Shiksha Abhiyan, which has become the flagship scheme to implement right to education. यहाँ पर क्या बोला गया कि राइट टू एजुकेशन, अगर आप देखोगे आर्टिकल सॉरी फंडामेंटल राइट्स में भी आप पढ़ोगे, राइट टू एजुकेशन भी एक फंडामेंटल राइट है। आ रही बात समझ? तो यहाँ पर और ये भी बोला गया कि कोई भी फैक्ट्री में up to the age of 14 years तक कोई भी बच्चा जो है फैक्ट्री में उसको काम नहीं करने देगा। अगर जो भी फैक्ट्री में काम करेगा, जो भी बच्चा उस फैक्ट्री को सीज किया जाएगा, उसके लाइसेंस कैंसिल की जाएगी, क्योंकि वहां पर मेजर फोकस किस पे रखा गया है, जो भी बच्चा होता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेशन मिल जाए। फ्री एजुकेशन है एसएसए में, उसको खाना पीना सब कुछ मिलता है, मिड डे मील्स हर एक चीज़ अगर आप आजकल के टाइम पर देख सकते हो। तो ये गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए कि एजुकेशन को प्रमोट करने के। अब आप बोलोगे सर गवर्नमेंट को क्या जरूरत है, तो वही हो गया फिर से, वही हो गया फिर से कि गवर्नमेंट को क्यों जरूरत है? इसलिए जरूरत है क्योंकि डेवलपमेंट की बात है ना, यहाँ पर कंट्रीज के साथ कंपटीशन भी है कि इंडिया कितना डेवलप्ड है एज कंपेयर टू बाकी कंट्रीज से। इसको टारगेट होगा कि अगर अभी ये डेवलप डेवलपिंग है, दस साल के बाद ये डेवलप्ड कंट्रीज में आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, तो ये भी एक क्राइटेरिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बोला था हाँ, which has become the criteria for, इस एक्ट को पास किया गया था 2009 में to improve the total literacy rate of India. Definitely अगर टोटल लिटरेसी रेट कितना था 16%, उसके बाद कितना हुआ 73%, कुछ तो किया होगा गवर्नमेंट ने फ्रॉम नाइनटीन फ्रॉम 1956 से लेकर 2000 कितना था ये 2011 तक गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स तो लिए होंगे। इसका मतलब मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के जरिए से उन्होंने एजुकेशन को प्रमोट किया था। मिलियन डेवलपमेंट गोल्स के बाद गवर्नमेंट ने एसएससी एसएससी प्रमोट किया, जिसकी वजह से क्या हो गया, लिटरेसी रेट को बढ़ाया गया। I hope यहां तक आपको ये बात समझ आई होगी, ठीक है। The government has also initiated Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan and Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan to promote middle school and high school education. Middle school को प्रमोट करने के लिए ये स्कीम लाई गई है और हाई स्कूल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए बहुत सारी स्कीम्स लाई गई है गवर्नमेंट के जरिए से, सो that education को प्रमोट किया जाए। मैंने पहले बोला सो that हम क्या बोलेंगे, हम जनरली किसकी बात करेंगे फिर Human Development. मैंने अभी बोला था ना Human Development को करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, एजुकेशन। लेकिन अब एजुकेशन तो तभी पॉसिबल है जब कौन पार्टिसिपेट करेगा, जब गवर्नमेंट इंटरवेंशन होगा, जब गवर्नमेंट पार्टिसिपेट होगा तब तक पॉसिबल नहीं है। तो गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स लाई थी, आपको बोला जाएगा कौन कौन सी स्कीम्स, आपको बोलना सर्व शिक्षा अभियान जो है मेन गवर्नमेंट ने लाया है। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के जरिए से भी गो, गो, गोल्स के जरिए से भी हमने लिटरेसी रेट को इंप्रूव किया और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के जरिए से भी हम क्या लिटरेसी रेट को इंप्रूव करें और ड्रॉप ड्रॉप आउट रेट को रिड्यूस करें, सो that country जो है एजुकेटेड हो जाए, सो that वो बेटर डिसीजन मेकिंग ले लें। जब बेटर डिसीजन मेकिंग हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, जो है इंडिया जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। I hope यहाँ तक ये बात आपको बिल्कुल समझ आई होगी। यहाँ पर the government has created Ministry of Skill Development to promote skill oriented education through schemes like Pradhan Mantri Kaushal Yojana. ठीक है, हाँ, अगर आप देख सकते हो कि कुछ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है जिसकी वजह से क्या हो, हो रहा है कि स्किल प्रोवाइड किया जाए। अगर आप देखोगे न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जनरली क्या बोला जाता है, एक skill development program from class six से ही प्रोवाइड किया जाएगा। सो बच्चे को कोडिंग सीखेंगे। जैसे आप देखोगे व्हाइट हैट जूनियर में कोडिंग प्रोवाइड की जा रही है, तो ये एक कुछ ना कुछ क्लास ट्वेल्थ तक बच्चे ऐसा कुछ उनका उनके अंदर कुछ स्किल डेवलप हो जाए सो that वो अपने कमाई कर सकते हैं, कुछ ना कुछ वो कमा सकते हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार विद पढ़ाई के साथ साथ उनके पास एक ऐसा स्किल होना चाहिए कि वो क्या कर सके, इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करे, ज़्यादा से ज़्यादा वो कमाई कर सकें। ठीक है, इसके पीछे रीज़न यही है। अब यहाँ पर impact of health care on development, ये तो मैंने एजुकेशन का बोला कि गवर्नमेंट ने कौन कौन से स्टेप्स लिए to promote education sector in India. Number यहाँ पर आप हेल्थ सेक्टर की बात करेंगे तो human development in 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 terms of health care is measured by broad indicators like nutrition, availability of clean water, availability of health infrastructure in terms of trained medical professionals and availability of basic sanitation facilities. अब यहाँ पर Human Development की बात करेंगे लेकिन in terms of health care, तो हमें किसका ध्यान रखना पड़ेगा, कुछ इंडिकेटर्स, न्यूट्रिशन, कि न्यूट्रिशन क्या है, दूसरा availability of clean water, clean water available है या नहीं है, ठीक है, availability of health care infrastructure, क्या हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है, अगर लोग बीमार हो जाते हैं क्या उनको केयर मिलता है, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है। जैसे मैंने एक बेस्ट एग्जांपल दिया, कोरोना वायरस के टाइम पे इंफ्रास्ट्रक्चर कम पड़ गया, तो अब गवर्नमेंट क्या करेगा, गवर्नमेंट अब देखो यहाँ से क्या होता है, अब गवर्नमेंट ने सीखा कि नहीं जब कोरोना वायरस हुआ है, ये डिजास्टर आ गया जो है, ये पेंडेमिक जो आ गया, तो हम रेडी नहीं थे, तो अब गवर्नमेंट क्या करेगा, वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा हेल्थ सेक्टर में, ज़्यादा से ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर्स को क्या करेगा, रिक्रूट करेंगे डॉक्टर्स को, अच्छे डॉक्टर्स को रिक्रूट करेंगे, सो that कल अगर और भी ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए तो हम यहाँ पर इस चीज़ को हैंडल कर सकते हैं, ना कि हमें बाहर से डॉक्टर्स को लगाना पड़ेगा। आ रही बात समझ, क्योंकि जब तक जब तक चीज़ें नहीं होती, जब तक हम सिचुएशन को नहीं देखते तब तक हम रियलाइज भी नहीं करते हैं। कुछ बात समझ में आ रही है? जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, 2014 में यहाँ पर फ्लड आया कश्मीर में, ठीक है, 2014 में जम्मू कश्मीर में फ्लड आया था ना, ठीक ठाक फ्लड आया, लेकिन यहाँ पर जो था डल लेक की बात करेंगे या जहलम की बात करेंगे, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो उसको फ्लड के लिए उस हिसाब से तैयार नहीं थे, क्योंकि जो मैक्सिमम डिस्चार्ज के लिए बनाया गया था वो उससे पहले कभी हुआ नहीं था। उसके बाद क्या किया गया, डिस्चार्ज को बढ़ाने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए गए, ड्रेजिंग की गई, ठीक है, बंड्स बनाए गए। अरे बात समझ, तो पहले ही लोगों को अब क्या किया जाता है, जब उनको लग रहा है कि इस लेवल की बारिश हो रही है कि यहाँ पर फ्लड आने के चांसेस, लोगों को पहले क्या दिया जाता है, वार्निंग दी जाती है अपनी जगह को खाली करो। तो इसका मतलब जब तक कोई सिचुएशन नहीं होती तब तक हमें एक अंदाज़ा नहीं लगता है। यहाँ पर यही है कि हेल्थ सेक्टर में हमें न्यूट्रिशन की बात करनी पड़ती है, अवेलेबिलिटी ऑफ क्लीन वाटर कैसे, health infrastructure in terms of trained medical professional, health infrastructure provide करना, लेकिन यहाँ पर क्या होना चाहिए, ट्रेनड मेडिकल प्रोफेशनल, जैसे मैंने अभी डॉक्टर्स की बात की गई है, जिसकी वजह से हम किसकी बात करेंगे, Human Development. अब आप बोलोगे सर हम थोड़ा सा जानेंगे कि इन्फेंट मोर्टेलिटी, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकते, आप नहीं छोड़ सकते, आप एग्जाम में नहीं जा सकते, what is development and what is growth, वहां जाकर आप बोलोगे हमें क्वेश्चन आएगा, सवाल ही नहीं है, ऐसा क्वेश्चन पूछ ही नहीं सकते, what is development what is growth, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए ब्रॉड पर्सपेक्टिव एक टॉपिक का, क्या हम क्या पढ़े, क्यों ये सिलेबस दिया गया है। ये सिलेबस ये नहीं होता कि आप सिर्फ एग्जाम क्वालिफाई करके डेवलपमेंट और ग्रोथ पढ़ के जाओ, नहीं, आपको जानना है क्यों उन्होंने ये दिया है टॉपिक, क्योंकि आपको पता चलना चाहिए है क्या सिस्टम, किस तरीके से आगे चीज़ों को काम करना है, ठीक है। Infant mortality rate, number of children who die before one year of age. देखो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट और चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट में डिफरेंस देखो, बच जो नंबर ऑफ चिल्ड्रन जो होते हैं जिनकी डेथ होती है, ठीक है, who die before one year of age, एक साल के अंदर अंदर जिनकी डेथ होती है उनको बोलते हैं इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, याद रखो, ठीक है। Per thousand live births, live births thousand live births में कितने बच्चों की डेथ होती है एक साल के अंदर अंदर। फॉर एग्जाम्पल अभी कोई बच्चा जो है, खुदा ना करे समझो, तो एक एक बच्चा जो है उस उसका बर्थ हुआ सपोज आज, उसका बर्थ हुआ आज, लेकिन अब इसका मतलब ट्वेंटी वन आज का डेट है first March first April two thousand twenty one उसकी डेथ, सॉरी उसका बर्थ हुआ है, ठीक है, लाइव बर्थ है। अब इसकी डेथ जो होती है, इसकी डेथ हो गई है मतलब विद इन एक साल two thousand twenty two April, first April two thousand twenty two, इस साल के अंदर अंदर जिसकी डेथ होती है उसको बोला जाता है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट। शॉर्ट में इतना याद रखो, ठीक है। ये कैसे निकालते हैं आपको बोलना है, ये पर थाउजेंड लाइव बर्थ्स में से देख इसको काउंट किया जाता है। सेकंड चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट की बात करूं, पांच साल के अंदर अंदर, याद रखो, who die before five years of age. जैसे यहां पर 2021 में मैंने बात की, फर्स्ट अप्रैल 2021 में 21 से लेकर 22, 22 से लेकर 23, मतलब आप ये याद रखो तक। तो ये आ गया बीच वाला पाँच साल के, जिसकी भी डेथ हो जाएगी, जिस जो भी बच्चा पैदा हो जाएगा उसके बाद इन पाँच सालों के अंदर अंदर जिसकी डेथ होगी उसको बोलते हैं चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट। ये भी हमें देखना पड़ता है रीजंस, क्योंकि जब तक हम, आप बोलोगे सर ये हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि आप ये तो डेथ हो रही है, चलो हमने मान लिया डेथ हो रही है, रीजंस हमें जाना ना डेथ क्यों हो रही है, शायद इनका अंडरवेट होगा, ठीक है, या तो डिसेबिलिटी होगी, या माइंड उस तरीके से डेवलप नहीं होगा, या इनका हेल्थ ठीक नहीं रहा होगा, या अंडरवेट होंगे जिसकी वजह से इनकी डेथ होती है। चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट, उसके बाद क्या होगा, जब बच्चा पाए तो पाँच साल के अंदर अंदर डेथ होती है, क्या इनके इसके पास खाना अच्छा नहीं था, क्या अगर ये बीमार हो गए उस पाँच साल के अंदर अंदर, पाँच साल में बीमार, क्योंकि ये मोर्टेलिटी रेट जो है ये ऐसे भी हो सकता है ना कि बच्चा या बर्थ होने के बाद बीमार हो गया, उसके पास पैसे नहीं थे, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, तो उसकी डिजीज़ की वजह से, डिजीज़ का कारण जो है उसकी वजह से डेथ हो गया, या बेबी जो होता है पैदा होता है, ठीक है, उसको जॉन्डिस हो गया, ठीक है, अब उस जॉन्डिस की वजह से उसकी डेथ हो गई एक दो साल के अंदर अंदर। अब देखने को मिल रहा है अब जॉन्डिस का डॉक्टर ही यहाँ पर नहीं है, या कोई फैसिलिटी नहीं है, उसको मलेरिया हो गई या उसको कॉलरा हो गया और कोई भी कोई डिजीज़ हो गई, तो ये सब कुछ जानने के लिए हम ये देखना पड़ता है, क्योंकि हम देखते हैं ना कि हम कितना, अगर सपोज वन लाख बच्चों की डेथ होती है, वन लाख याद रखो, वन लाख बच्चों की डेथ होती है under the age of five, that means child mortality rate की मैं बात करूँ, पाँच साल के अंदर अंदर वन लाख बच्चों की डेथ होती है पूरे इंडिया में। तो ये हमें देखना है कि रिड्यूस कैसे होगा, क्या रीजन है, ये जानने के लिए तो हम हेल्थ स्ट्रक्चर पर काम करेंगे ना, इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करेंगे ना उस हिसाब से। फिर जब हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करें, वो फैसिलिटीज हमने प्रोवाइड किए, जैसे हम मानेंगे कि बच्चे जो होते हैं उनको सपोज हम कॉलरा की बात करें, कॉलरा की वजह से इनकी डेथ होती है, ठीक है, तो हम देख रहे हैं कि हमें हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना है, कॉलरा के लिए मेडिसिन लाना, हर एक चीज़ प्रोवाइड करनी है। जो भी बच्चा फिर जिसको भी कॉलरा हो जाएगा उसको हेल्थ सेक्टर उसको क्या किया जाएगा, इलाज किया जाएगा और उसकी डेथ जो है नहीं हो जाएगी। तो हम देखेंगे नहीं, चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट जो होते हैं कम होती जा रही है, that means यहाँ पर जो होता है हेल्थ सेक्टर जो होता है इंप्रूव देखने को मिल रहा है, मतलब ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। कुछ बात समझ में आ रही है। उसके बाद मैटरनल मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, यहाँ पर सिर्फ बेबी का ही नहीं बोला जाता है कि बच्चा बचना चाहिए, ठीक है, इसकी डेथ नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर जो होते हैं जो लेडी जो होती है, जो प्रेग्नेंट लेडी जो होती है, उसका भी ध्यान में रखना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि उसको भी काफ़ी ज़्यादा केयर करना पड़ता है। यहाँ पर बोला जाता है maternal mortality rate, number of women who die during child birth, क्योंकि अब देखो ऐसे केसेस भी होते हैं कि जब चाइल्ड बर्थ होता है कुछ कंडीशंस ऐसे होते हैं कि डॉक्टर फिर बोलते हैं या तो आपको बच्चा बचाना पड़ेगा, कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशंस हो जाती है, ठीक है, कॉम्प्लिकेशंस आ जाती है कि डॉक्टर फिर बोलता है या तो आपको जो बेबी जो बचाना पड़ेगा या इसकी मदर को बचाना पड़ेगा। तो फिर वहां पर क्या होता है, यहाँ पर भी ये भी हमें देखना पड़ता है कि ऐसी सिचुएशन ना हो कि जो वुमेन जो है वो उसकी डेथ हो जाए, उससे भी इंपैक्ट पड़ता है फैमिली। बच्चा तो पैदा हो गया लेकिन उसको फैमिली जो उसकी मदर जो है ही नहीं वो। अब क्वेश्चन आएगा सर उसको तो चलो उसका पापा जो है क्या बोलते हैं उसको अच्छा आदमी है, मतलब ये है कि अच्छी सी जॉब है, तो अगर उसकी वाइफ की डेथ भी होगी लेकिन अपने बच्चों को केयर कर सकता है। नहीं, यहाँ पर वो वाला केयर की बात नहीं की जाती। यहाँ पर जो केयर होता है वो पहले जो होता है बच्चे को जो पहली फीडिंग जो होती है जिसको बोलते हैं ब्रेस्ट फीडिंग, एक दो साल के लिए, मतलब आप ये ध्यान से समझो आठ नौ महीने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उस जो हंड्रेड पर नाइन्टी नाइन परसेंट डिजीज़ को बचाने के लिए ब्रेस्ट फीडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि उसमें वो चीज़ें होते हैं, ठीक है, वो इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि उनको उसको वैसे हम प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो आ रही बात में, क्योंकि बच्चे को प्रोबेबिलिटी होती है कि वो बीमार हो जाता है, लेकिन जो उसके पास इंग्रेडिएंट्स हो, जो उनके पास मेडिसिन होता है, जैसे हम बाहर से मेडिसिन देते हैं, लेकिन वो मेडिसिन उसको जो जो उसकी मम्मी जो होती है, उसकी मदर जो होती है, वहाँ से उसको मिल जाता है ब्रेस्ट फीडिंग के जरिए से। यहाँ से भी ये ध्यान में रखना पड़ता है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। अगर आप आ, क्या बोलते हैं इसको, ये जनरली क्या बोलते हैं इसको, आपको पता होना चाहिए। एक्चुअली मुझे और कुछ बोलना था यहाँ पर, आप छोड़ो, वहाँ नहीं जाएंगे हम। टोटल फर्टिलिटी रेट की बात करेंगे, नंबर ऑफ चाइल्ड, अब नंबर ऑफ वुमेन, इसको छोड़ो, अब बस इतना आपको याद रखना है जो भी मैंने आपको बोला है, ठीक है। These are there these are more in group of people who are economically backward. अब ये ज़्यादा देखने को कहाँ पर मिल रहा है? चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट की बात करेंगे, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की बात करो, या मैटरनल मोर्टेलिटी रेट की बात करो, या टोटल फर्टिलिटी की बात, ये सब कुछ इश्यूज कहाँ पर देखने को मिल रहा है? आप मुझे बताओ, क्या ये जो रिच पॉपुलेशन है उसमें देखने को मिलेगा या बैकवर्ड पॉपुलेशन जो उसमें देखने को मिलेगा? डेफिनेटली बैकवर्ड पॉपुलेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। बच्चा बीमार होता है हॉस्पिटल नहीं पहुंच जाता है, ठीक है, मदर को कुछ इशू होता है, पैसे नहीं होते हैं, जब तक जब तक क्या होता है, बच्चा तो पैदा होता है लेकिन वो मदर ही डेथ हो जाती है। तो ये चीज़ उनको चीज़ों को ध्यान में रखने की, इसलिए मैंने पहले बोला था कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ सो that जो पुअर है या जो मार्जिनल है पॉपुलेशन जो है उनको क्या हो जाए, वो ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में क्या हो जाएगा, पार्टिसिपेट करे और जो है उनका हेल्थ जो है वो ठीक रहे, ठीक है। आ रही बात समझ? I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। कुछ यहाँ पर मैं बोलूंगा गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं, ठीक है। We have so many missions for health care but it focuses more on qualitative, that is physical infrastructure. हमारे पास बहुत सारे मिशंस हैं मतलब हेल्थ सेक्टर को इंक्रीज करने के लिए, फोकस करने के लिए, लेकिन वो ज़्यादा फोकस किस पे करता है? फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पे। सब हम ज़्यादा से ज़्यादा फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, लेकिन वो भी जरूरी नहीं कि सिर्फ हम इंफ्रास्ट्रक्चर, सिर्फ हमारे पास हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तो है लेकिन डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है, ये यहाँ पर मेडिसिन नहीं है, यहाँ पर जैसे हमारे पास हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, किसी को टेस्ट करना है, कोई फॉर एग्जाम्पल ब्लड टेस्ट करना है, यहाँ पर ब्लड ही ब्लड ब्लड टेस्ट के लिए मशीन ही नहीं है। चलो यहाँ पर कोई बीमार हो गया, उसको ब्लड की जरूरत पड़ी, ब्लड बैंक ही नहीं है इंडिया में। तो इस तरीके से ये चीज़ें भी देखनी पड़ रही हैं। तो कौन कौन से इनिशिएटिव्स लिए थे गवर्नमेंट ने, आपको याद रखना है। The government has taken initiatives like mission Indradhanush, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है mission Indradhanush, vaccination programme, Swachh Bharat Abhiyan, Swachh Bharat mission की बात की, सैनिटेशन के साथ हम बात करते हैं, नेशनल हेल्थ मिशन एनआरएचएम जिसको बोलते हैं हम, national rural and urban drinking water programme की बात करें, ये सैनिटेशन, ये ड्रिंकिंग वाटर, ये सभी प्रोग्राम्स गवर्नमेंट ने लिया है in order to improve the health conditions of the poor population. I hope यहां तक ये बात आपको समझ आई होगी, ठीक है। ये आपको यहां तक रुको, ये हो गया स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। हाँ हाँ, अब आगे हम चलेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यह यह आपको थोड़ा सा थोड़ा सा क्या अच्छा सा बैकग्राउंड आपको पता चला कि ग्रोथ क्या होता था, होता है, डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है, ग्रॉस हैप्पीनेस इंडेक्स का भी मैंने बोला था, Human Development Index का भी बोला था मैंने, किसने क्या बोला है। उसके बाद मैंने आपको बोला कि ह्यूमन डेवलपमेंट जब हम बात करते हैं तो कौन कौन से सेक्टर्स लिए जाते हैं। एजुकेशन में।
के बारे में मैंने आपको बोला और एजुकेशन और क्या मैंने हेल्थ के बारे में। ये देखो, ये आपको एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव मिला है। ये तो यहाँ से तो क्वेश्चन मिल जाएगा जो हमने अभी पढ़ा है, लेकिन अब आगे क्वेश्चन कहाँ से मिल सकता है, जो इंडेक्सेस हैं, जैसे हैप्पीनेस इंडेक्स है, Human Development Index. आपको इस इंडेक्स में दो चीजें याद रखनी है, समझो, याद रखो। सपोज मैं करूंगा एचडीआई की बात, एक एग्जांपल समझो, पहले मैं समझाऊंगा क्या चीज आपको एग्जामिनेशन के लिए याद रखना है। वो कोई भी एग्जाम हो, वो आप केएस एग्जाम दे दो, वो एस क्या बोलते हो फा का एग्जाम दे दो, फाइनेंस अकाउंट्स का एग्जाम दे दो या यूपीएससी का एग्जाम दे दो, इसमें एक ही पॉइंट आपको याद रखना है इंडेक्सेस में। सबसे पहले पब्लिश कौन करता है, नंबर फर्स्ट पॉइंट, और <clears throat> India की रैंक क्या है, ठीक है, क्योंकि हम कंट्री इंडिया में ही रहते हैं तो इंडिया की रैंक क्या है। दूसरा, कितने कंट्रीज में से ये निकाला गया, 190 कंट्रीज आउट ऑफ 190 कंट्रीज, 120 कंट्रीज, ये हम देखेंगे कितनी कंट्रीज है, नंबर ऑफ कंट्रीज। तीसरा आपको याद रखना है फर्स्ट रैंक पे कौन है, और फिफ्थ आपको याद रखना है कि इंडिया जो है एशियन कंट्रीज में इंडिया की रैंक क्या है। एक तो इंडिया की रैंक अगर फिफ्थ रैंक है, एचडीआई में सिक्स्थ है, जो भी है, लेकिन एशियन कंट्रीज में उसकी रैंक कितनी है, जैसे कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, मालदीव्स, ठीक है, म्यांमार, उनमें से इंडिया का जो है रैंक कितना है उसकी नेबरिंग कंट्री, जनरली उसकी नेबरिंग कंट्रीज के साथ, चाइना के साथ उसकी उन, उन उनके कंपैरिजन में, क्योंकि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इस तरीके के। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको बनेगा एग्जाम के लिए, उसको आप 5 स्टार लगाओगे, human development index. Human development index is a part of human development report. मैंने पहले ही बोला था Human Development Index एक रिपोर्ट पब्लिश किया जाता है, उसमें एक इंडेक्स इंडेक्स पब्लिश किया जाता है, आपको बोलना है Human Development Index. इसको कौन पब्लिश करता है, याद रखना है human development report. Human development index जो होता है ये पार्ट Human Development रिपोर्ट का होता है, इसको पब्लिश कौन करता है, सबसे पहला पॉइंट एचडीआई को पब्लिश कौन करता है, या आप ये बोल सकते हो Human Development रिपोर्ट को पब्लिश कौन करता है, यूएनडीपी। पहला क्वेश्चन बनेगा यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, सबसे पहला पॉइंट ये आपको याद रखना है। इसको कब स्टार्ट किया, इसको कब स्टार्ट किया गया, कब नहीं स्टार्ट किया, उससे आपको कोई मतलब ही नहीं है, बस इतना आपको याद रखना है। Human Development Index जो है, ठीक है, या Human Development रिपोर्ट जो है, इसको पब्लिश कौन करता है, सबसे पहला पॉइंट यूएनडीपी। नंबर दूसरा पॉइंट एग्जामिनेशन क्या क्या क्राइटेरियाज लिए जाते हैं। सबसे पहला हेल्थ क्राइटेरिया देखना पड़ता है, ठीक है, नंबर फर्स्ट, यही जो मैं आपको बोल रहा हूँ यही आपको नोट्स में डालना है, ये आपको नहीं पढ़ना है, ये जो मैंने लिखा है ना ये आंसर राइटिंग के लिए हमें होता है, लेकिन आपको नहीं पढ़ना है, ये बात याद याद रखो, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हेल्थ क्वेश्चन पूछा जाएगा, एचडीआई निकालने के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया को देखना पड़ता है, हेल्थ सेक्टर को देखना पड़ता है, मतलब हेल्थ को देखना पड़ता है। नंबर सेकंड आपको एजुकेशन को देखना पड़ता है, ठीक है, एजुकेशन एजुकेशन। और तीसरा जो होता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देखने को मिल रहा है। तो याद रखना इस पॉइंट को, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आपको याद क्या रखना है, आपको रखना है कि Human Development Index जो है, कीवर्ड जो है ये है कि इसको पब्लिश कौन करता है, आपको बोला UNDP, United Nation Development Programme. कितने क्राइटेरियाज लिए जाते हैं, आपको बोलना है तीन क्राइटेरिया, कौन कौन सा, एक तो होता है हेल्थ, दूसरा होता है एजुकेशन, एंड थर्ड जो होता है that is standard of living.
कुछ बात समझ में आ रही है यहाँ पर? अब आप बोलो कि सर हेल्थ सेक्टर में से क्या कौन सा पैरामीटर देखने, लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात की जा रही है, बस इतना आपको याद रखना है। एजुकेशन में क्या देखने को मिल रहा है, mean year of schooling for adults और expected year for child in child entering school, ये आपको याद लेकिन नहीं रखना है। अगर आप पढ़ भी सकते हो नोट से पढ़ लेना, लेकिन इतना ही आपको याद रखना है, तीन पैरामीटर्स एजुकेशन, हेल्थ और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, बस इतना आपको याद रखना है। लेकिन सर यहाँ पर क्वेश्चन तो आ जाता है, सर फिर इंडिया का रैंक क्या है Human Development Index में, है ना? ये तो मैंने बोला Human Development Index यूएनडीपी, तीन पैरामीटर्स लिए जाते हैं, तीन क्राइटेरिया को लिया जाता है, लेकिन अब इंडिया की रैंक बताओ तो हम देखेंगे इंडिया का रैंक क्या है। <clears throat> देखो गाइज ये रिपोर्ट जो है ये 2020 का रिपोर्ट है, क्योंकि अभी 2021 21 चल रहा है, लेकिन रिपोर्ट कहाँ का है, 2020 का। अब यहाँ पर जो देखो 2020 में जो रिपोर्ट आया है, लेकिन वो एक्चुअली 2019 का है, जो भी 2019 में आता है वो दिखाएगी कब, 2020 में। अब जो 2021 में पब्लिश हो जाएगा वो इस 2021 तो पिछला साल है, अभी क्या चला 2021, तो वो हम देखेंगे 2021 में देखेंगे जब वो रिपोर्ट आ जाएगा, ठीक है। तब तक अगर आपका एग्जाम होगा तो आपको वो देखना पड़ेगा जो 2021, 2021 में आ जाएगा, जो 2020 20 के हिसाब से होगा। लेकिन जो हम जो लेटेस्ट जो है अभी तक हमारे पास जो अवेलेबल है वो आपको याद रखना है, वो है हमारे पास 2020 का, अभी 2021 में नहीं आया, जब 2021 में आ जाएगा तो आपको याद रखना है। India ranked 131 among 189 countries on human development index. बस यही पॉइंट आपको याद रखना है, कितनी कंट्रीज को पब्लिश किया गया है ये रिपोर्ट जो है इसमें कितनी कंट्रीज आपको बोला 189 कंट्रीज है, और इंडिया की रैंक क्या है इसमें आपको बोलना है 131, बस इतना आपको याद रखना है। इस साल जो आ जाएगा, अगर तब तक आपका एग्जाम हो गया, ठीक है, तो आपको वो रिपोर्ट पढ़ना है, अगर नहीं तो आपको यही रिपोर्ट याद रखना है। नंबर फर्स्ट पॉइंट, ठीक है, फॉर ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। For 2019 slipping two place from the previous year, इसको छोड़ो, जो पिछले साल क्या हुआ था आपको इतना याद रखना। अभी जो है रिपोर्ट जो आया 2020 के हिसाब से जो है Human Development Index रिपोर्ट जो है इंडिया की रैंक 131 है आउट ऑफ 189 कंट्रीज। क्वेश्चन आ जाता है कि कौन इसको पब्लिश करता है, ठीक है, किस रिपोर्ट के जरिए से आपको बोलना है human development report H D R 2020, जिसको रिलीज कौन करता है, एन यू एन डी पी, जो मैंने आपको बताया हुआ है। सब यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको याद रखना है, इंडिया की रैंक जो है 131 आउट ऑफ 189 कंट्रीज। बस ये हो गया आपका Human Development Index, ठीक है। इसी के साथ जो है, इसी के साथ जो है, इसी में, इसी रिपोर्ट में क्या होता है, बाकी इंडेक्सेस भी होते हैं। For example inequality adjustment human development index, gender development index, gender inequality index, multi dimensional poverty index, ये हम एक एक करके जानेंगे यहाँ पर, ठीक है। ये भी मैंने आपको बोला है बेस्ड ऑन थ्री डेवलपमेंट, ठीक है, मतलब यहाँ पर हेल्थ की बात की जा रही है, मतलब a long and healthy life, मतलब हेल्थ क्राइटेरिया लेना लेना पड़ता है। एक्सेस टू नॉलेज का मतलब मैंने आपको बोला है एजुकेशन की बात की जा रही है, और मैंने आपको बोला स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मतलब डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ये तीन बेसिक डायमेंशंस लिए जाते हैं जिसके ऊपर Human Development रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। क्वेश्चन आ जाएगा सर फिर 2000 सॉरी सर फिर टॉप टॉप कंट्री कौन सी थी, आपको बोलना है नॉर्वे ने टॉप किया था एच डी आई में। मैंने बोला इंडिया की रैंक कितनी थी, 133 था ना, इंडिया की रैंक कितनी? हाँ सॉरी 131 है इंडिया का, आपको याद रखना 131 है। टॉप किसने किया आपको याद रखना नॉर्वे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, नॉर्वे ने टॉप किया है, ठीक ठीक है। फॉलोड बाय उसके बाद आयरलैंड, स्विट्जरलैंड, ये आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। इतना आपको याद टॉप किसने किया है, आपको बोलना है नॉर्वे ने टॉप किया है Human Development Index रिपोर्ट जो कि 2020 में पब्लिश किया है किसने, यूएनडीपी ने। लेकिन वो रिपोर्ट कहाँ का था, वो 2019 का रिपोर्ट था, पब्लिश किया गया 2020 में। इसी तरीके से 2020 का रिपोर्ट जो होगा वो पब्लिश किया जाएगा यूएनडीपी के जरिए 2021 में, लेकिन अभी वो नहीं आया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इसमें क्या किया जाता है, इसमें मुझे समझाना ये है, इसमें क्या किया जाता है, इसमें कंट्रीज को कैटेगराइज किया जाता है। देखो वेरी हाई ह्यूमन डेवलपमेंट किस किस कंट्री का है, ये इसमें कैटेगरी की जाती है। अब कौन वेरी हाई में आता है आपको उसमें नहीं घुसना है, बस इतना आपके जहन में होना चाहिए। जब भी ये परफॉर्मेंस, ये भी इसको रिपोर्ट को इशू किया जाता है, इसमें देखने को मिल रहा है high, very high human development होता है, ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज होती है। दूसरा हाई ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज की बात की जा रही है, और सॉरी और मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज की बात की जा रही है। तो क्वेश्चन आ जाएगा इंडिया जो है वो किस कैटेगरी में आता है आता है आपको बोला इंडिया जो आता है वो मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज में आता है। किसके किसमें, Human Development Index जो है या Human Development रिपोर्ट की हम बात करें, इंडिया जो आता है वो आता है मीडियम Human Development Index के अंदर आता है, मीडियम Human Development Index के अंदर आता है। पाकिस्तान भी इसी के अंदर आता है, बांग्लादेश भी इसी के अंदर आता है, म्यांमार भी इसी के अंदर। लेकिन श्रीलंका ने थोड़ी सी तरक्की की है और चाइना ने, श्रीलंका किस में आ रहा है, वो आता है हाई ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज में। आप देख सकते हो नेबरिंग कंट्री इंडिया की, चाइना भी आता है हाई Human Development Index में। आ रही बात समझ? तो ये आपको याद रखना है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है, ठीक। अब आप बोलो कि सर ये जो है ये मीडियम जो है आप यहाँ पर 120 टू 156 ये क्या है, क्योंकि ये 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 है 120 टू 156, ये सभी जो है ये इसका क्राइटेरिया होता है। 120 टू 160 56 का मतलब होता है इसमें जितनी भी कंट्रीज है उनको बोला जाता है मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज। आ रही बात समझ? 120 के बीच में, क्योंकि इंडिया के कितना आ रहा है 131 आ रहा है, तो ये इसको और इसके रेंज में जितनी भी कंट्रीज उनको बोलते हैं medium developed countries, sorry medium human development countries. आ रही बात समझिए, आपको याद रखना है, इतना आपको घुसना नहीं है इसमें, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए। उसके बाद एक और है जिसको बोला जाता है inequality inequality adjusted human development index. देखो inequality adjusted human development index जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं I H D I, ये भी आपको पता होना चाहिए। Inequality adjusted human development index percentage loss in H D I due to inequality. H D I में कितनी कमी आ गई, जैसे अगर मैं बोलूंगा 2019 में इंडिया की रैंक थी 100, सपोज 40 मैं बात करूंगा, सपोज सपोज यहाँ रखूंगा मैं 135, इंडिया की रैंक थी 135 2019 में, लेकिन 2020 में रिपोर्ट जो है इंडिया की रैंक हो गई 140, तो इसका मतलब ये स्लिप हो गया दो से, दो से स्लिप हो गया, that mean sorry 133, 133। तो यहां पर हम देखेंगे कितना इसमें लॉस देखने को मिल रहा है।
इनइक्वालिटी की वजह से ह्यूमन डेवलपमेंट में परसेंटेज लॉस कितना देखने को मिल रहा है, इसी को बोला जाता है inequality adjusted human development index. कुछ बात समझ में आ रही है? अब याद रखना आपको, क्योंकि ये परसेंटेज में है, यहाँ पर तो रैंक तो हम बात करेंगे नहीं। एच डी आई जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की जब हम बात करते हैं, हम रैंक के फॉर्म में करते हैं, हम नंबर की बात करें one two three four up to जितनी भी कंट्रीज हैं इंडिया का उसमें वन थर्टी थ्री है। लेकिन जब मैं करता हूँ बात इनइक्वालिटी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करता हूँ, inequality adjust human development index, तो मैंने किसमें बोला ये ये परसेंटेज लॉस होता है, ठीक है, परसेंटेज लॉस। अब क्वेश्चन आ जाएगा कितना परसेंटेज लॉस है, आपको याद रखना है zero point five three, zero point five three seven, या आप बोल सकते हो sixteen point eight percent overall loss देखने को मिल रहा है, क्योंकि पहले कितना था इंडिया, टू, दो ये स्लिप हो गया, दो स्लिप होने का मतलब ये हो गया कि इसका मतलब इंडिया जो था पिछले साल वो होगा फिर 331 और इस साल हो गया 333। कुछ बात समझ में आ रही है? क्योंकि इससे 2019 में इसकी इसकी रैंक बहुत अच्छी थी एज कंपेयर टू 2020 में, जिसमें 133 है। इसका मतलब दो दो ये स्लिप हो गया, क्योंकि दो इसका लॉस हो गया फिर से। आ रही बात समझ? जब दो का लॉस मतलब यहाँ पर देखने को मिला 18.86, याद याद रखना आपको, बस इतना आपको याद रखना है कि अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा I H D I तो उसमें आपको परसेंटेज के फॉर्म में बोला, आपको बोलना है sixteen point eight percent overall loss देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद gender development index, G D I, gender development index में आपको याद रखना है G D I measures disparities on H D I by genders. तो इसमें आपको याद रखना है इंडिया जो है इसका वैल्यू कितना है आपको बोलना है 0.82, ये भी आपको याद रखना है 0.82 आपको याद रखना है किसका, इंडिया का। और वर्ल्ड का कितना 0.94, लेकिन आपको इंडिया का याद रखना है, इतना भी याद रखना है क्योंकि मैंने सभी इंडेक्स इसमें लाए, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जेंडर इनइक्वालिटी, हाँ जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स जो है represents composite measure of gender inequality using three dimensions, reproductive health, empowerment, the labour market. ये भी आपको याद नहीं रखना है, बस इतना आपको याद रखना है जी आई आई की रैंक क्या है, gender inequality index. In gender inequality index India की रैंक कितनी है आपको बोलना है वन हंड्रेड ट्वेंटी थर्ड रैंक है इंडिया की। आ रही बात समझ, इंडिया की रैंक कितनी है वन हंड्रेड ट्वेंटी थर्ड, और लास्ट ईयर इसकी कितनी रैंक थी, ठीक है, 2019 में कितना था इसका आपको बोलना है, 2019 में इसका 122 था, लेकिन 2020 में जब हमने इसका रिपोर्ट देखा 123, आपको सिर्फ 123 याद रखना है आउट ऑफ 126 कंट्री, किसमें, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स में। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो होता है capture the multi deprivation that people in developing countries face in their health, education and standard of living. इतना आपको याद रखना है। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में इंडिया जो है, ठीक है, in India 27.9% of the population, याद रखो इस वैल्यू को, 27.9% जो इंडिया की पॉपुलेशन है are multi dimensionally poor. Multi dimensionally poor का मतलब ये होता है उनको हेल्थ इश्यूज हैं, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मिलाकर क्या देखने को मिल रहा है, डिप्राइवेशन देखने को मिल रहे हैं, वो डेवलप नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, उनको डेवलपमेंट देखने को नहीं मिल रहे इन their health, education और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। यही लिखा है multi multi dimensional poverty index captures the multiple deprivations.
हेल्थ के सेक्टर में भी देखने को मिल रहा है, एजुकेशन में भी। तो इसमें कितनी पॉपुलेशन इंडिया की आ रही है मल्टी डायमेंशनल पुअर इंडेक्स, आपको बोलना है 27.9% जो इंडिया की पॉपुलेशन आ रही है। ये मल्टी क्वेश्चन आ जाएगा कितना परसेंटेज इंडिया जो है अंडर मल्टी डायमेंशनल पुअर में आता है, आपको बोलना है 27.9% जो इंडिया की पॉपुलेशन जो है ये मल्टी डायमेंशनली पुअर है। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी। एक और रिपोर्ट है जिसमें मैं बोलूंगा, जिस रिपोर्ट का बोला जाता है नाम सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अच्छा, इस रिपोर्ट का नाम क्या है? Happiness about human world happiness report. यहां पर मैं बात करूंगा वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, याद रखना sustainable the sustainable development solution network for United Nations release the world happiness. Question पूछा जाएगा कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है, याद रखो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है इसको किसने रिलीज किया है, कौन इसको रिलीज करता है, आपको बोलना है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को रिलीज किया है sustainable report solution network, the sustainable development solution network for the United Nations release the world happiness report. याद रखना, याद रखना, जैसे मैंने बोला Human Development Index को रिलीज किसने किया, आपको बोला UNDP United Nation Development Programme, exactly वैसे आपको याद रखना है कि human happiness report, world happiness report को पब्लिश कौन करता है, आपको बोलना, आपको बोलना सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क आपको याद रखना है। लेकिन अब आपको याद रखना है, हाँ यहाँ पर हम देखेंगे एक सेकंड, हाँ इसमें इस हैप्पीनेस इंडेक्स में जो भी मैं बोल रहा हूँ वही आप पॉइंट्स को लिखना। टॉप परफॉर्मर कौन सा है, आपको बोलना हैप्पीनेस रिपोर्ट में फिनलैंड जो है ये वर्ल्ड की हैप्पीएस्ट नेशन मानी जाती है एज पर 2020 के रिपोर्ट के हिसाब से। फिनलैंड सबसे हैप्पीएस्ट कंट्री मानी जाती है, आपको ये चीज़ याद रखना है। फिनलैंड जो है नंबर वन पे है। लेकिन अब हम इंडिया की बात करेंगे, इंडिया जो है वो 144 रैंक है इंडिया की, याद रखो 144 हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट की अगर बात की जाएगी तो हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट जो है इंडिया की रैंक 144 है, इंडिया की रैंक जो है that is 144। और ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है आउट ऑफ 156 कंट्रीज, जो सबसे 156 जिसकी रैंक होगी वो वरिष्ठ, वो कभी हैप्पी नहीं रहेगी, वो वरिष्ठ कंट्री है। इसी में से 144 इंडिया में, मतलब इंडिया बहुत ज़्यादा पीछे है इस हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट में, आपको ये अंदाज़ा लगना चाहिए, ठीक है। आप उसको क्वेश्चन को आराम से कर सकते हो। लेकिन मैंने बोला था पहले कि हमें इंडिया को नेबर्स के साथ कंपेयर करना है, लेकिन जो होता है हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट, नेपाल जो है उसका हैप्पीनेस ज़्यादा है एज कंपेयर टू इंडिया से, पाकिस्तान 66% है, बांग्लादेश 107 है और 130 है। तो that means यहाँ पर आप देख सकते हो कि हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट इंडिया का 100, याद रखना 100, 144 है, लेकिन बाकी कंट्रीज का इससे कम है हैप्पीनेस इंडेक्स रिपोर्ट में। आ रही बात समझ, ठीक है। तो इंडिया जो है ये लास्ट 15 जो है, सपोज अगर लास्ट से आ जाएंगे, लास्ट के 15 में से आ जाता है। आ रही बात समझ, यही लिखा है इसने, India is a new entrant to the top 15 groups में आता है। I hope यहाँ तक ये बात आपको समझ आई होगी जो मैंने आपको यहाँ तक बोला है। अगर आपको ये सेशन समझ में आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और कमेंट सेक्शन में मेंशन करो आपको ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। और ये मैं एक और बात यहाँ पर बोलूँगा, जैसे मैंने आपको बोला था एक पॉइंट आपको उसमें नेशनल इनकम में मैंने बोला था फैक्टर कॉस्ट का मैंने बोला था N N P at factor cost, ठीक है, मैंने बोला था N N P at factor cost किसके बराबर था, N N P at market price, इसको रेक्टिफाई करना, M N N P at market price plus आपको लिखना है सब्सिडीज माइनस करना है आपको इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, ये आपको वहाँ पर रेक्टिफाई कर लेना। एक्चुअली ये ब्रैकेट था वहाँ पर, लेकिन वहाँ पर मेंशन नहीं था, इसको आपको चेंज करना है वहाँ पर, नोट्स को थोड़ा सा चेंज कर लेना ये चीज़। N N P at factor price is equal to N N P at market price plus subsidies minus indirect tax, ये आपकी इक्वेशन बन जाती है याद रखने के लिए। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करो आपको ये सेशन कैसा लगा। यहाँ तक हमने इकोनॉमिक्स का पूरा ये कंप्लीट किया है, ये आपका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी कंप्लीट किया है विद रिपोर्ट्स के साथ, विद आइडिया के साथ। अब मैं कल क्या करूंगा, कल मैं ज्योग्राफी लेकर आऊँगा। अब बोलोगे सर अभी दो टॉपिक्स बच रहे हैं, एक तो मैं इस, इस संडे को लेकर आऊँगा और दूसरा मैं दूसरे संडे को लेकर आऊँगा, आपका इकोनॉमिक्स भी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से हम ज्योग्राफी में भी एंट्री करेंगे, कल हम इंशाल्लाह ज्योग्राफी स्टार्ट करने वाले हैं, आप थोड़ा सा अब तैयार रहो, ठीक है। Thank you so much for watching me.